Hello friends, Amrit Daiya tutorial में आपका फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं डॉक्टर Amrit Daiya को। तो फ्रेंड्स, जो इस वीडियो है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं जो Botany का सिलेबस है। वैसे तो टाइम कम ही है बट ठीक है, फिर भी टाइम सफिशिएंट है, इतने टाइम में हम कवर कर सकते हैं ईजीली अगर आपने कवर नहीं किया है तो। देखना इसमें यह है कि मैं जो है आपको इसमें ये सजेस्ट करने वाला हूँ कि टॉपिक को हम किस तरीके से कवर कर सकते हैं। वैसे ज़्यादा डरने की बात है नहीं क्योंकि इसमें ज़्यादा डीप में आपके जाएंगे नहीं, इतना डीप क्वेश्चन आते नहीं है। बट हाँ, ये क्वेश्चन का ओरिएंटेशन या जैसे कि पर्पज़ है एग्ज़ाम का, वो यही है कि सिलेबस ज़्यादा है, ब्रॉड सिलेबस है और फिर उसके अंदर जो है आपको नॉलेज होना चाहिए। तो इसमें यही है कि आपको जो भी टॉपिक है सिलेबस के अंदर है उसका आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने उसकी जनरल रीडिंग भी की है तो भी आप क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो बस यही ध्यान रखना है आपको कि टॉपिक जो है सारे कवर होने चाहिए, कोई टॉपिक आप छोड़ना मत, ठीक है। एंड ज़्यादा डीप मत जाना कि भाई ये टॉपिक में किसी टॉपिक में आप पीएचडी करने लग जाएँ, तो ऐसा जो है आप मत करना, ठीक है। तो जैसा कि स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, आरपीएससी के एग्ज़ाम है ये, एंड आपको जो है ग्रेड 1 जो है ऑफिसर बनने का मौका मिलेगा। तो हम मुद्दे पे ही आते हैं, ज़्यादा इधर उधर की बात छोड़ते हैं। तो मुझे तो यही लगता है कि विश्वास है मुझे खुद को कि ये आपके लिए वीडियो इतना ज़रूरी है नहीं जितना कि बच्चे कमेंट कर रहे थे कि हमें जो है सिलेबस की कवरेज का पता होना चाहिए, क्योंकि आप ACF exam देने वाले हैं और हो सकता है कि मोस्ट ऑफ जो है MSc pass out होंगे। तो इसी कंडीशन में जो होता है कि लगभग नॉलेज हो ही जाता है कि किस तरीके से पढ़ना चाहिए। फिर भी जो है मैं इसमें आपको थोड़ा सा अप्रोच देने की कोशिश करूंगा ताकि जो है आपके काम आ सके और आपका टाइम जो है वो वेस्ट ना हो, ठीक है। तो देखते हैं, शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारे पास में जो यूनिट है ये जनरल यूनिट है जिसमें माइक्रोबायोलॉजी हम बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें वायरस है, बैक्टीरिया है, एल्गी एंड फंजाई जो है इसके बारे में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि इससे पहले एक पॉइंट ये भी कि देखिए इसमें क्या है कि जो टॉपिक है कि भी टॉपिक आप नीट की अंदर भी इससे भी सॉल्व कर सकते हैं, और अगर आपके पास बीएससी की बुक्स हैं तो उससे भी आप पढ़ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है कंटेंट और आप एक उधर उधर भागो। अगर नीट का कंटेंट है तो नीट से पढ़ लो, अगर बीएससी की बुक्स हैं तो बीएससी की बुक्स से आप कवर कर लो। बट बीएससी की बुक्स में कवर करते हुए ध्यान ये रखना है कि आपको जो है कि मेंबर्स में नहीं जाना है, ठीक है। जनरल जो इंट्रोडक्शन होता है किसी भी, जैसे कि एल्गी का जनरल इंट्रोडक्शन है तो उसी में ही रहना है, बैक्टीरिया का जनरल इंट्रोडक्शन है तो उसी में रहना है, फंजाई का है तो उसी में रहना है, क्योंकि बीएससी की बुक्स में इनके मेंबर्स दे रखे हैं तो मेंबर्स में हमें नहीं जाना है, ठीक है। तो जैसे कि प्लांट वायरस में नज़र आ रहा है तो इसमें कहा है कि इसने जनरल स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, तो जनरल स्ट्रक्चर वायरस में क्या क्या होता है वो आपको जो है उसका जेनेटिक मटेरियल है, प्रोटीन है, क्या है, कैप्सूल है या नहीं है, तो वो चीज़ें जो है आपको जो है पढ़ना है, ठीक है। तो ये इस पढ़ के चलना है। क्लासिफिकेशन देखना है इसका नॉर्मल जो है, एंड रेप्लिकेशन की प्रोसीजर क्या है, ठीक है। तो एक जर्नल देखना है, जर्नल जो कि हम पढ़ते हैं वही। फिर माइकोप्लाज्मा है, तो माइकोप्लाज्मा की स्ट्रक्चर कैसी होती है, क्या कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, तो वो आपको जनरल पता होना चाहिए। कोई स्पेसिफिक नेम है, जैसे कि आपको पता ही होगा क्या नेम है, तो वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फाइटोप्लाज्मा है तो फाइटोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा एंड फाइटोप्लाज्मा जो प्लांट में होते हैं वो उनके लिए फाइटोप्लाज्मा वर्ड यूज़ किया जाता है। तो इनका जो है बायोलॉजिकल एंड इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस जो है वो आपको यहाँ पर देखना है। तो यहाँ पर जो बायोलॉजी एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है वो आपको माइकोप्लाज्मा एंड फाइटोप्लाज्मा का कवर करके चलना है। तो ये जनरल एकदम सिंपल टॉपिक है, एक दिन के अंदर आप कवर कर सकते हैं, एक दिन भी नहीं लगेगा अगर आप अच्छी स्टडी करते हैं तो। Then जो है बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया के अंदर भी देखिए जो स्ट्रक्चर है बैक्टीरिया की, कैसी स्ट्रक्चर कैसी होती है उसके बारे में पढ़ना है। सेल वॉल क्या है, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव, इनमें डिफरेंस करते हुए आपको पढ़ना है। क्लासिफिकेशन देखना है इनका नॉर्मल जो है, याद रहे तो अच्छी बात है, ना रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। रिप्रोडक्शन ज़रूर पता होना चाहिए कि रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, कौन कौन से मेथड हैं बैक्टीरिया के। जैसे कि हम रिकॉम्बिनेशन, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन वगैरह देखेंगे तो कॉन्जुगेशन है, ट्रांसडक्शन है, ट्रांसफॉर्मेशन है, तो इन तीनों स्टेप में क्या डिफरेंस है ये पता होना चाहिए। एंड साथ ही साथ जैसे कि कॉन्जुगेशन होते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट कॉन्जुगेशन के डिफरेंट डिफरेंट रिजल्ट्स होते हैं, तो वो जो है वो आपको पता होना चाहिए ताकि जो है क्वेश्चन वहाँ से आते हैं तो आपको आप सॉल्व कर सकें, राइट। इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है बैक्टीरिया के, वो आपको पता होने चाहिए, वो आपको याद करने पड़ेंगे। एंड बैक्टीरिया में इतना ही है, ज़्यादा आपको नहीं जाना है कि स्पेसिफिक बैक्टीरिया के अंदर आप जो है इनके मेंबर्स वगैरह पढ़ने लग जाएं, तो वो जो है काम आपको नहीं करना है, वो बच के रहना है। सिर्फ जनरल इंट्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन वगैरह जो है वो आपको यहाँ देखना है, ज़्यादा है। न्यूट्रिशन तो है ही नहीं आपके इसमें टॉपिक में, तो न्यूट्रिशन का भी ज़्यादा इश्यू नहीं है, ठीक है। तो ये है। फिर भी न्यूट्रिशन आप पढ़ना चाहो तो जनरल थोड़ा सा रीडिंग लगा लेना। अब नेक्स्ट है आर्की बैक्टीरिया है। आर्की बैक्टीरिया का जनरल अकाउंट जो है कि भाई आर्की बैक्टीरिया क्या है, कैसे है, तो वो आपको देखना है, ज़्यादा डीप नहीं जाना, ठीक है। क्योंकि यूनिट इतनी बड़ी है तो इजीली 10 क्वेश्चन उठाने, 10 या 12 क्वेश्चन उठाने तो कहीं से भी इजीली क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं। ज़्यादा एग्जामिनर को इधर उधर जाने की, भागने की जरूरत है नहीं, उससे ईजीली जो है यहाँ से क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये है। अब एल्गी का है, एल्गी में ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि मैं जो है टॉपिक टू टॉपिक डिस्कस करूँगा, तो आप आराम से देखिए इत्मीनान से, क्योंकि प्लानिंग जो होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है। तो प्लानिंग इंसान की हमेशा अच्छी होनी चाहिए ताकि जो रिजल्ट्स भी अच्छे हो। प्लानिंग अगर वीक होगी तो रिजल्ट भी वीक हो जाते हैं, तो इसमें आपको ध्यान रखना ही है। तो बाकी आपको अपना इंटेलेक्चुअल भी यूज करना है कि कैसे सिलेबस कवर करना है, क्या मैं पढ़ सकता हूँ, क्या मेरे लिए अच्छा है, तो वो आपका इंटेलेक्चुअल आपको अपने आप यूज़ करना ही है, मेरे पे डिपेंड नहीं रहना से।
एल्गी जो है जनरल कैरेक्टर एंड ये है, तो इसमें देखिए एल्गी के जो मेजर ग्रुप हैं, ठीक है, कि भाई एल्गी के डिफरेंट डिफरेंट जो ग्रुप हैं उनके बारे में ये देखा जाए तो जैसे कि इसके एक आपको टेबल मिल जाएगी जिसमें आपको डिफरेंट जो ग्रुप होते हैं उनके अंदर पिगमेंट्स कौन से हैं, फूड सोर्स कौन सा होता है, कौन से कलर जो होते हैं, तो उन्हीं चीज़ों पर आपको फोकस करके चलना है, ठीक है। तो इसमें जनरली पिगमेंट से और फूड सोर्स के अंदर से क्वेश्चन आ जाते हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। क्लासिफिकेशन तो सभी के अंदर ही है, नॉर्मली क्लासिफिकेशन ज़्यादा कोई नहीं है क्वेश्चन का ज़्यादा इश्यू। एंड रिप्रोडक्शन है, एल्गी के अंदर रिप्रोडक्शन का आपको देखना है, ठीक है। एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट रहेगा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस का रहेगा इसमें आपके, ठीक है। एंड एल्गी में अगर क्वेश्चन आएगा तो पिगमेंट का, फूड सोर्स का और रिप्रोडक्शन के अंदर से, एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के अंदर से अगर कोई स्पेसिफिक एल कोई है तो उस पर, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको कवर करके चलनी है। फिर है फंजाई जो है, फंजाई के अंदर देखिए फंगी भी बोलते हैं, फंजाई भी, ठीक है, जो भी आप बोलना चाहो फंगी बोल सकते हैं। जनरल कैरेक्टर्स हैं तो आपको जनरल कैरेक्टर्स देखने होंगे कि सेल वॉल कैसी होती है, सेप्टा होते हैं, तो वो जो जनरल कैरेक्टर्स हैं वो सारे आपको यहाँ पर लेके चलने। देखिए आगे यहाँ पर डिफाइन भी कर रखा है कि जैसे कि सेल वॉल है तो सेल वॉल का कंपोजिशन फंगस में क्या रहता है, न्यूट्रिशन क्या है, क्लासिफिकेशन तो ये सब जगह ये है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। रिप्रोडक्शन का है कि रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस ऑफ ये है। तो समझ में आ गया आपको। तो फंगस के अंदर आपको जब नॉर्मल देखना है जनरल कैरेक्टर, फंगल की स्ट्रक्चर कैसी होती है, क्या क्या स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी, सेल वॉल कंपोजिशन क्या रहेगी, ठीक है, तो ये आपको देखना है। एंड ज़्यादा नहीं जाना, काइटिन वगैरह पढ़ने लग जाओ, उसके स्ट्रक्चर स्पेसिफिक पढ़ने लग जाओ, इतना नहीं करना, बट सेल वॉल कंपोजिशन अगर है तो काइटिन वगैरह का आप थोड़ा बहुत देख लेना। न्यूट्रिशन के बारे में हमने देख ही लिया, रिप्रोडक्शन वगैरह आपको देखना है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस आपको देखने होंगे यहाँ पर। अब जो है डिजीज़ है, डिजीज़ पे मैंने वीडियो बना रखा है, वैसे आप एमसीक्यू का बना रखा है, वैसे एक्सप्लेन नहीं किया, एमसीक्यू का वीडियो मैंने बनाया था, तो उसमें आप लिटिल लीफ और ब्रिंजल पढ़ लोगे, सिट्रस कैंकर, उसमें से आप क्वेश्चन कर लोगे तो ये आपका कवर हो जाएगा। ये ब्लैक रस्ट और वीट जो है वो आपको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, इससे क्वेश्चन से ये कवर नहीं होगा, तो वो वीडियो जो है वो आप देख लेना, ठीक है। तो ये तो रहा फर्स्ट यूनिट का, जिसके अंदर आपको लाइन टू लाइन चलना है, ज़्यादा इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। मेंबर्स में तो बिल्कुल ही नहीं जाना, क्योंकि मेंबर्स पढ़ने का इतना सिलेबस का वेटेज भी नहीं है, 10 या 12 क्वेश्चन आएंगे और उतने में ये कवर सिलेबस का इतना काफ़ी है। फिर भी जो है आपको एक्सेप्शन केसेज होते हैं, जैसे कि हर जो ग्रुप में आप पढ़ोगे, जब आप जनरल करेक्टर्स पढ़ोगे तो वहाँ साथ ही साथ में कुछ मेंबर्स के बारे में दिया होता है, किस मेंबर्स में ये होता है, इस मेंबर्स में ये होता है, तो वो वहीं पढ़ लेना है, अलग से जाके जो है वो आपको नहीं पढ़ना है। और क्वेश्चन आता भी है तो ज़्यादा टेंशन मत लेना, क्योंकि उसका वो इतना आपको इकोनॉमिक भी नहीं लगेगा, क्योंकि आप इतना टाइम दोगे और उसमें से क्वेश्चन आएगा भी नहीं आएगा तो भी, और इतना क्या इश्यू है, तो यहीं से क्वेश्चन बन जाएंगे, ज़्यादा दिक्कत नहीं है आपको। एग्जामिनर को बाहर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सिलेबस काफ़ी लेंदी है, उस ईजीली जो है एक यूनिट में 10-12 क्वेश्चन उसे आराम से मिल जाएंगे यहाँ। नेक्स्ट है हमारे पास में ब्रायोफाइटा है। तो ब्रायोफाइटा के ऊपर तो मैंने वीडियोज़ बना रखे हैं, वो आप देख सकते हैं कि जनरल कैरेक्टर्स हैं ब्रायोफाइटा के, कि स्पेसिफिक जो करेक्टर्स होंगे मेंबर्स इनके अंदर ब्रायोफाइटा में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, ठीक है। थैलस के स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, रिप्रोडक्शन कैसे होता है, वो चीज़ें आपको यहाँ देखनी है। क्लासिफिकेशन इतना कोई इश्यू नहीं है क्लासिफिकेशन का। थैलस ऑर्गेनाइजेशन, थैलस में प्राइमरी है, एडवांस्ड थैलस है, तो किस में होता है, किन मेंबर्स में होता है, बस इतना ही पढ़ना है, ठीक है। और स्पेसिफिक उनके अंदर कोई स्पेसिफिक स्ट्रक्चर तो नहीं है, तो वो आपको यहाँ पर देखना होगा। तो थैलस ऑर्गेनाइजेशन प्राइमरी है, एडवांस है, इनके बारे में आप पढ़ लेना, ठीक है। इवोल्यूशन का इतना नहीं रहेगा, इवोल्यूशन रीडिंग लगा लेना general. And reproduction and economic import, reproduction जो है ब्रायोफाइटा में रिप्रोडक्शन कैसे होता है वो आपको देखना होगा कि भाई पर्टिकुलर कहीं किसी में कुछ एब्सेंट हो जाता है तो वो आप चीज़ें आपको देखनी है, क्योंकि यहाँ से स्टेटमेंट बन सकता है, तो वो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। एंड इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, ठीक है। तो वही बात कि लाइन टू लाइन चलना है, पॉइंट टू पॉइंट, ज़्यादा इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, मेंबर पढ़ने की जरूरत नहीं है ब्रायोफाइटा के। यहीं से जो मेंबर्स के स्पेसिफिक कोई एक्सेप्शन जो करेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो आपको यहीं मिल जाएंगे जनरल करेक्टर्स में, कोशिश करना वहीं से ही पिक करने की, ठीक है। टेरिडो पिछली बार जैसे कि कुछ फिनेरिया वगैरह के अंदर से पूछा गया था, तो वो जब पूछ लेते हैं, जब स्पेसिफिक क्या होता है कि सिलेबस कम होता है तो एग्जामिनर चला जाता है, तो सिलेबस इस बार ज़्यादा है तो इतना ज़्यादा इश्यू रहेगा नहीं, तो देख लेना। बाकी आप जनरल वैसे ही देखना चाहो कि भाई क्या क्या होता है, जहाँ से क्वेश्चन आ रखा है तो थोड़ा बहुत आप आसपास देख लेना, बाकी ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनमें डेवलपमेंट होता है तो इसमें ये बन गया, इसमें ये बन गया, इससे ये सेल बन गई, वो बन गई, वो बन गई, तो वो चीज़ें यहाँ पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, है ना। तो जनरल इंट्रोडक्शन वगैरह और जो टॉपिक टॉपिक दे रखा है वही कवर करना आप, है ना। तो वैसे बीएससी की बुक्स वगैरह देखें तो उनमें ये सब चीज़ें एक साथ ही मिल जाती है, उसमें ऐसे का ऐसा सिलेबस आपको पूरा मिल जाता है, तो वहाँ ज़्यादा इधर उधर घूमने की ज़रूरत पड़ती नहीं है, तो वो ज़्यादा सही रहता है।
ठीक है, बट आपके पास जो भी कंटेंट है आप यूज़ करके पढ़ सकते हैं। टेरिडोफाइटा में यही जनरल कैरेक्टर्स हैं, क्लासिफिकेशन हर जगह है, अल्ट्रेशन ऑफ जनरेशन जो है वो आपको देखना पड़ेगा। तो इसमें अल्ट्रेशन ऑफ जनरेशन में वही जो कि चार्ट बनेगा पूरा, वो चार्ट के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। बट टेरिडोफाइटा में जो जनरल रहेगा वो जनरल कैरेक्टर्स में ही रहेगा, तो यहीं से, और स्पेसिफिक मेंबर के अंदर कोई एक्सेप्शन कोई एग्जाम है तो वो आपको ध्यान रखना होगा। तो ये जो है इस यूनिट में आपको कवर करके चलना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, हमारे पास में थर्ड यूनिट है। वीडियो आप इसमें पूरा देखना क्योंकि टॉपिक पे मैं थोड़ा सा एम्फेसाइज करता हुआ ही चलूँगा कि कौन सा टॉपिक जो है हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, कहाँ कहाँ जो है हम पॉइंट देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में, ये वीडियो थोड़ा लंबा ही होगा क्योंकि टाइम लगेगा सिलेबस में एक एक पॉइंट को देखने में। General character and classification of gymnosperm है, तो उनमें life cycle and economic importance, इसमें आपके आराम कर दिया, आपको कुछ ही नहीं पढ़ना, जिम्नोस्पर्म का जनरल कैरेक्टर्स पढ़ने एंड लाइफ साइकिल में से ज़्यादा देखना नहीं है। लाइफ साइकिल में जनरल चार्ट होता है तो वो आपको स्टेप्स देखनी, किस स्टेज के बाद में कौन सी स्टेज आती है वो ध्यान रखना, एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो ये देखिए आप जो है आप कवर कर सकते हैं इजीली, है ना। नेक्स्ट है हमारे पास में क्लासिफिकेशन ऑफ एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म में देखिए आप बेंथम हुकर का क्लासिफिकेशन पढ़ना है, बाकी क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ना है। इतने सारे क्लासिफिकेशन दिए होते हैं, उनमें सिर्फ और सिर्फ बेंथम हुकर का ही आप पढ़ना। Type concept, binomial system and principle of priority, इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, उसमें आप देख सकते हैं। टाइप कॉन्सेप्ट के अंदर बस आपको ये देखना है कि पर्टिकुलर टाइप की डेफिनेशन देखनी है, रट्टा मारने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जनरल आपको माइंड में अपने कॉन्सेप्ट बिठा के रखना है कि आपको लिखना तो है नहीं, तो बस आपको पता होना चाहिए कि होलोटाइप क्या होता है, आइसोटाइप क्या होता है, नियोटाइप क्या होता है। तो बस आपको जनरल एक बार देखना है वीडियो और आइडिया बना लेना है कि क्या होता है, ठीक है। और आप जैसे भी रफ फॉर्म में याद रख सकते हैं अपनी भाषा में, जैसे भी आप हाँ ये होता है ये होता है वो याद रखना चाहें तो वो जो है आपको हो जाएगा। बाइनोमियल सिस्टम किसने दिया था, क्या था, कैसे होता है, इसमें से क्वेश्चन बनेगा ना, या स्टेटमेंट आ सकते हैं कि बाइनोमियल सिस्टम में ये रूल है, प्रिंसिपल है, तो इनमें से कोई आपको गलत स्टेटमेंट देके पूछा जाता है कि इनमें से गलत कौन सा है, तो इस तरीके से क्वेश्चन बना सकते हैं। प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी के अंदर बस एक डेफिनेशन आएगी और उसमें आपको पूछा जा सकता है कि प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी है, तो उसमें आपको स्टेटमेंट आ जाएंगे कि प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी क्या कहता है, तो उनमें से आपको सेलेक्ट करना होगा शायद कि राइट कौन सा है, तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। या प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी के अंदर और भी मैंने क्वेश्चन में एम्फेसाइज किया था कि भाई कब से लागू है, कहाँ तक ये लागू होता है, तो वो डेट वगैरह है थोड़ी सी, वो भी आपको देख लेना ना।
Diversity of angiosperm plant as illustrated by the member, है ना, ये तो फैमिली मेंबर्स हैं अलग अलग, रेननकुलेसी है, फैबेसी है, एपीएसी है, एस्ट्रेसी एंड पोएसी है। तो इन फैमिलीज़ के अंदर स्पेशली जो है आपको इनफ्लोरेसेंस आपको देखना होगा एंड फ्रूट कैसे होते हैं इनके अंदर, वो फ्रूट के टाइप्स वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट इनके मेंबर्स हैं और मेंबर्स के बॉटनिकल नेम जो है वो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि वहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी जो है रूट कैसी है, स्टेम कैसी है, इनमें ज़्यादा उलझने की आपको ज़रूरत है नहीं, ठीक है। तो स्पेशली इनफ्लोरेसेंस कैसा है, सेलिएंट फीचर्स क्या होते हैं, वो आपको थोड़े से पता होने चाहिए फैमिली के। तो ज़्यादा रट्टा मत मारना, ज़्यादा टेंशन भी नहीं लेनी है आप, ठीक है। एंड मेंबर्स जो हैं उनके बॉटनिकल नेम जो है वो याद कर लेना, तो एक लिस्ट बना लेना अलग से एंड रूम में चिपका लेना और उनको देखते रहना, ताकि वो बार बार आंखों के सामने आएंगे तो आपको याद हो जाएंगे। इम्पोर्टेंट हर्बेरिया, ये इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, हर्बेरियम and botanical garden of India. तो इसमें आपको बॉटनिकल गार्डन कौन सा कहाँ है वो स्पेसिफिक वो याद रखना है। और सबसे क्वेश्चन जो आते हैं वो यही आते हैं कि लार्जेस्ट कौन सा है, कहाँ है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट कौन सा है, इंडिया का लार्जेस्ट कौन सा है, या जैसे कि हर्बेरियम है तो उसमें कितने स्पेसिमेन है, तो इस पर क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो नंबर्स आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है वो कुछ इसमें से बनते हैं, ठीक है। रोल ऑफ BCI जो है, BSI, तो BSI जो है इसकी फुल फॉर्म पूछ लेगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे दे रखी है, एब्रीविएशन फॉर्म में दे रखा है ना, तो फुल फॉर्म पूछी जा सकती है आपको एग्जाम में। एंड इसमें इसके ऑब्जेक्टिव क्या है वो ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका हेडक्वार्टर कहाँ है वो भी पूछ सकता है। तो इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। नेक्स्ट है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी के अंदर देखिए ये यूनिट जो है वो थोड़ी सी इस तरीके से रहेगी आपकी कि यहाँ पर तो ये तो जनरल स्टेटमेंट ही है। यहाँ पर इन्फ्लोरेसेंस का टाइप्स है वो जो कि ऊपर हमने देखे थे फैमिलीज़ के अंदर, वही इन्फ्लोरेसेंस के टाइप यहाँ पर आ जाएंगे। तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस जो है पहले पढ़ लें, ताकि आपको बाद में जो है फैमिलीज़ के अंदर इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एंड फ्लावर के बारे में तो मॉडिफाइड सूट होता है, वो तो अपने को ही पता है, उसमें अलग से कोई पॉइंट है नहीं। टिश्यू सिस्टम जो है, टिश्यू सिस्टम में प्राइमरी और सेकेंडरी टिश्यू जो है वो क्या होते हैं वो पता होने चाहिए। सिंपल टिश्यू कौन कौन से होते हैं, तो इसमें से क्वेश्चन बना के दे सकता है सिंपल कौन कौन, इनमें से कौन से सिंपल टिश्यूज हैं, कौन सा कॉम्प्लेक्स है, इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन बन सकता है। सिंपल टिश्यू में भी जैसे कि पेरेन्काइमा वगैरह है, तो पेरेन्काइमा के मॉडिफिकेशंस होते हैं कुछ, तो उनमें से क्वेश्चन जनरली आते हैं, ठीक है। तो एस्टेरॉयड जैसे कि आपको पता होगा, तो वो अलग अलग जैसे कि एरेनकाइमा है, एस्टेरॉयड होते हैं कि एस्टर शेप में होते हैं, तो वो जो जनरली पूछ लिए जाते हैं, तो वो आपको पता होने चाहिए ना, ऐसे।
नॉर्मल एनाटॉमिकल फीचर्स हैं मोनोकोट एंड डाइकोट रूट के, मतलब मोनोकोट एंड डाइकोट, इसमें एक टेबल बना लेना जिसमें आप मोनोकोट के अंदर स्टेम कैसा होता है, डाइकोट में कैसा होता है, रूट कैसी होती है, लीव्स कैसी होती है, तो इस तरीके से इसे पढ़ लेना। तो इसमें स्पेसिफिक क्वेश्चन बना सकते हैं कि मोनोकोट में ये रूट के अंदर ये देखने को मिलेगा, स्टेम में ये मिलेगी, या पर्टिकुलर स्टेम रूट किस में मिलती है, इसमें मिलती है मोनोकोट डाइकोट, इस तरीके से क्वेश्चन बनता है। वेस्कुलर सिस्टम में वेस्कुलर टाइप में कॉन्जॉइंट, कोलेटरल, ये जो है एक्सार्क है, एंडार्क है, इनका क्या मीनिंग होता है, इस तरीके से कॉन्जॉइंट किस में मिलेगा, कोलेटरल किस में मिलेगा, इस तरीके से जो एग्जाम्पल है वो आपको कवर करके चलने। एपिकल कैम्बियम मेरिस्टेम है, ये आपको पता होना चाहिए। ओरिजिन ऑफ लेटरल रूट है, तो इसमें आपको बस ये पता होना चाहिए कि लेटरल रूट जो है वो ओरिजिन किससे होती है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट है कि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पिक होता है, तो वो चीज़ें आपको लेकर चलनी है कि भाई ऐसे ऐसे तरीके से जो है आप तैयार कर सकते हैं। जनरल अकाउंट ऑफ है ये, अब जैसे वुड का है कि वुड क्या होती है, स्पेशली आपको पता होना चाहिए कि भाई सेकेंडरी जाइलम है, ठीक है। इसके अलावा जो है सेप वुड, हार्डवुड है, तो इनमें डिफरेंस क्या है वो आपको पता होना चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। पेरिडर्म के बारे में आपको पढ़ना है, पेरिडर्म क्या है। And normal secondary growth, dicot root जो है, डाइकोट रूट एंड स्टेम के अंदर नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ की नॉर्मल अगर सेकेंडरी ग्रोथ होती है तो किस तरीके से आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर जो है जनरली जो है कि भाई ये जो पेरिडर्म है इसके बारे में पूछ लेते हैं किससे बनी है, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो कैम्बियम, सेकेंडरी कैम्बियम जो है वो आपको क्या उसके बारे में पता होना चाहिए कि कैम्बियम का फॉर्मेशन, कैम्बियम में किस प्रकार से चेंजेज होते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं, समझ रहे हैं आप। कॉर्क बनती है, कैम्बियम बनती है, सेकेंडरी कॉर्टेक्स बनता है, तो वो जो स्ट्रक्चर है उनको कंबाइंड फॉर्म में क्या कहते हैं, उनके जो नेम है वो यहाँ से थोड़ा सा आपको ध्यान रखने होंगे, है ना। तो इस तरीके से कवर करके चलना, कोई एक्सेप्शन केसेज हो यहाँ तो वो भी आप कवर करके चलना। नेक्स्ट है एनोमलस सेकेंडरी ग्रोथ है, तो ये नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ से अलग होएगी क्योंकि यहाँ पर कई बार कैम्बियम में कुछ डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है, कई बार कैम्बियम कंटिन्यूस नहीं होती है। तो इस तरीके से जो है ये जो मैं दे रखे हैं एग्जाम्पल, तो इनमें किस तरह की सेकेंडरी जो एनोनॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ है वो आपको पता होनी चाहिए, राइट, है ना। या स्पेसिफिक किसी के अंदर कितने प्रकार का जो है फ्लोएम है वो यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, तो वो जो है कवर करके आपको चलना है, ठीक है। तो ड्रेसिना भी दे रखा है, है ना, मोनोकोट I think, हाँ इसी का ही एग्जाम्पल होना चाहिए, ठीक है, आप देख लेना ना।
नेक्स्ट हमारे पास में है कि ये एम्ब्रियोलॉजी का पार्ट है, जिसमें मॉर्फोलॉजी एंड एम्ब्रियोलॉजी, क्योंकि बीएससी की बुक्स में कुछ इसी तरीके से सिलेबस डिज़ाइन है, जैसे मॉर्फो दे रखी है फिर उसके बाद में एम्ब्रियोलॉजी दे रखी है, तो इस तरीके से यूनिट डिज़ाइन कर रखी है। तो सिलेबस जो है वो का वही है, यहाँ पर बीएससी का सिलेबस है पूरा का पूरा। तो pollination development of male and female gametophyte है, ठीक है। डेवलपमेंट किस तरीके से होता है, कैसे मेल बनेगा फीमेल कैसे बनेंगे, इसके बारे में। एंड यहाँ पर टाइप्स ऑफ ओव्यूल जो है, ओव्यूल में आपको टाइप्स पता होने चाहिए और उसके एग्जाम्पल पता होने चाहिए, ठीक है। बाकी जो है आपको आइडिया होना चाहिए। डबल फर्टिलाइजेशन है तो डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, कैसे होता है, प्रोडक्ट क्या होंगे डबल फर्टिलाइजेशन के, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। Embryo sac, type of embryo sac and type of endosperm, ये जो डिफरेंट टाइप्स हैं वो आपको यहाँ देखने पड़ेंगे और एग्जाम्पल से याद करने पड़ेंगे उनके। Development of embryo and dicot and monocot दोनों में ही देख लेना आप, क्योंकि दे तो नहीं रखा है यहाँ, बट डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो कैसे बनता है तो उससे क्या होगा, आपको स्ट्रक्चर जो है इजीली समझ में आ जाएगी कि डाइकोट और मोनोकोट सीड के अंदर किस तरह की स्ट्रक्चर होती है, जब आप डेवलपमेंट समझ जाएंगे। तो इस तरीके से कवर करके चलना है। इसमें बस ध्यान ये रखना है, जैसे कि डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो जब आप देखोगे तो डाइकोट सीड के अंदर कौन सी स्ट्रक्चर किससे बन रही है, तो वो जो है वो आपको आइडिया हो जाएगा। तो क्वेश्चन यहाँ से इस तरीके से निकलेंगे। फिर सीड जो होता है वो किससे डेवलप होता है, ठीक है, जो इसमें एंडोस्पर्म होगा वो किससे डेवलप हुआ है, ठीक है, इस तरीके से आपको पता होना चाहिए। फिर सीड कोट होता है वो किससे डेवलप होता है, तो इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन जो होते हैं वो बन जाते हैं, तो वो आपको पता होने चाहिए। तो डेवलपमेंट देखेंगे तो सीड स्ट्रक्चर वगैरह इजीली याद हो जाएगी। अब देखते हैं, ये है इकोनॉमिक Botany का पार्ट है। इसमें देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात, जितने भी नेम दे रखे हैं ना, कोरिएंडर या फेंगुरिक जो भी दे रखा है, जो भी नेम दे रखे हैं उन सब के बॉटनिकल नेम आप साइड में लिख लेना, क्योंकि यहाँ से जो है बॉटनिकल नेम बहुत ज़्यादा पूछे। पिछली बार भी आपने अगर पेपर देखा होगा तो यहाँ पर बहुत सारे बॉटनिकल नेम पूछे गए हैं, तो बॉटनिकल नेम जो है सारों के लिख लेना आप, जो भी आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, इस सिलेबस में, क्योंकि कौन सा फूड है, कौन सा जो है फाइबर है, इस तरीके से क्वेश्चन बनाए थे लास्ट टाइम में, मैचिंग के दे देते हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए कि फूड कौन सा है, फाइबर कौन सा है। जैसे कि ये सीरस क्रॉप है तो ये फूड में यूज हो रहे हैं, ये फाइबर हैं, ये मेडिसिनल प्लांट है, तो इस तरीके से जो आपको आइडिया होना चाहिए और इनके बॉटनिकल नेम सबके याद होने चाहिए। तो आप जो है इसमें से अगर 10 क्वेश्चन बनते हैं तो 5 तो आप बॉटनिकल नेम के आ जाएंगे। एक क्वेश्चन जो बनते हैं वो ओरिजिन के बनते हैं कि कौन सा ओरिजिन कहाँ हुआ, जैसे वीट का ओरिजिन कहाँ है, मेज़ का ओरिजिन कहाँ है, बाजरा का ओरिजिन कहाँ हुआ है, तो ये इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। तो दो क्वेश्चन स्पेसिफिक हो गए, एक तो इनके बॉटनिकल नेम आपको पता होने चाहिए, दूसरे यहाँ पर इनकी ओरिजिन किससे हो रही है, वो जो है दो जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको पता होने ही चाहिए। इसके बाद में जो है कि इनफ्लोरेसेंस के अंदर क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा वो इतना पता नहीं है, पिछली बार तो नहीं आया, इस बार आपको पढ़ना तो होगा ही डिटेल में। तो इनफ्लोरेसेंस वगैरह देख लेना कि वीट का इनफ्लोरेसेंस कैसा होता है, मेज़ का, बाकी तीनों में आपको सेम ही मिलेगा, सेम ही फैमिली के मेंबर हैं ये। तो इस केस में बॉटनिकल नेम पता होना चाहिए, ओरिजिन पता होनी चाहिए, एंड फ्रूट टाइप किस तरह का है, फ्रूट कैसा है, कैरियोप्सिस फ्रूट है ये, तो वो आपको पता होना चाहिए, नहीं राइट। तो ये चीज़ें जो है डिटेल जो है आपको यहाँ पर देखनी पड़ेगी। इसके अलावा इनकी वेराइटीज़ भी होती है, अगर वेराइटीज़ भी आप याद करना चाहो तो आप देख लेना ना। नेक्स्ट है हमारे पास में यहाँ पर जैसे कि ऑयल सीड वगैरह है, तो ये इनके बॉटनिकल नेम वगैरह, ओरिजिन वगैरह कहाँ हुई है, ये चीज़ें जो है वो आपको कवर करके चलना है, ठीक है। फाइबर है, जूट कॉटन जो है उनके बारे में, कॉटन किस से प्लांट का कौन से पार्ट से बनता है, जूट कौन से पार्ट से मिलेगा, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आपको पता होने चाहिए। एंड ये है मेडिसिनल प्लांट। तो मेडिसिनल प्लांट में डिजीज़ कौन सी डिजीज़ में काम आता है इतना तो शायद नहीं, फिर भी पता होना चाहिए कि मेडिसिनल प्लांट है तो प्लांट कहाँ मिलते हैं। जैसे कि पिछली बार पूछ लिया था कि राजस्थान में मिलने वाले मेडिसिनल प्लांट कौन से हैं, तो ऑप्शन दे दिए तो विथानियन कॉमिफोरा जो है वो एग्जाम्पल दे रखे थे एंड करके, तो ये दोनों ये आंसर था विथानियन कॉमिफोरा। तो वो इस तरीके से भी क्वेश्चन डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेडिसिनल प्लांट है जो कि आपको राजस्थान में मिल जाएंगे। विथानिया अश्वगंधा है, अश्वगंधा के अंदर एल्केलॉइड कौन सा होता है ये पिछली बार पूछा गया था। तो इस तरीके से मतलब कहने का मतलब क्या है, मेडिसिनल प्लांट में आपको इसका बॉटनिकल नेम पता होना चाहिए, प्लांट का कौन सा पार्ट जो होता है मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है ये पता होना चाहिए, एंड केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट कौन सा है, मतलब कौन सा केमिकल जो होता है वो ड्रग के तौर पे काम करेगा, राइट। तो ये मेडिसिनल प्लांट में हमें यही तो पता होना चाहिए, और क्या पता होना चाहिए, राइट। तो बॉटनिकल नेम, प्लांट का कौन सा पार्ट यूज हो रहा है और केमिकल कंपोजिशन कौन सी है, कौन सा केमिकल जो है वो कि जो ड्रग के तौर पे काम कर रहा है, मेडिसिनल जो है you benefit दे रहा है, तो वो आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके से जो है आपको तैयार करना है ना। तो ये है, इसमें विथानिया अश्वगंधा है, कॉमिफोरा इसे गोगुलू बोलते हैं, गोगुल ऐसे कुछ होता है, गोगुल वर्ड यूज होता है। एंड प्लेंटेगो जो है वो इसबगोल है, तो इसबगोल जो है वो आप देख लेना, ठीक है। वीडियो भी बनाऊंगा मैं इस पर, अभी थोड़े दिनों में वीडियो भी आ जाएगा। फॉरेस्ट रिसोर्स के अंदर जैसे कि टिम्बर पे मैंने बना दिया है, तो आप टिम्बर देख सकते हैं कि पर्टिकुलर टिम्बर कौन सी और स्पेसिफिक करैक्टरिस्टिक कौन से हैं, वो इस तरीके से। गम एंड अलोय कौन से प्लांट से मिलते हैं, किस तरह का प्लांट है, बॉटनिकल नेम क्या है, क्या किस तरीके से होता है, और पर्टिकुलर जो है वो किस सीजन में मिलता है, ठीक है। जैसे कॉमीफोरा है तो इससे जो आपको मिलेगा, जैसे कॉमीफोरा यहाँ भी है तो कॉमीफोरा से जो मिलता है गम रेजिन, तो वो जो होता है विंटर सीजन में मिलता है। तो इस तरीके से सीजन का भी आपको आइडिया होना चाहिए कि हार्वेस्ट, गोंद को क्या करना पड़ेगा, हार्वेस्ट करना पड़ेगा, तो हार्वेस्टिंग कौन से सीजन में होती है, तो वो आइडिया होना चाहिए। माइनर फॉरेस्ट हैं ये हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। एंड लास्ट में किथेनो Botany ब्रीफ अकाउंट ऑफ, ये ज़्यादा कोई इतना नहीं है, इसमें कोई नहीं रहेगा आपके इश्यू, जनरल रीडिंग कर लेना आप बस, बाकी यहाँ से कोई क्वेश्चन की संभावना नहीं। तो इकोनॉमिक Botany से समझ में आ गया आपको, बॉटनिकल नेम पढ़ने है, ओरिजिन पढ़नी है, एंड जो बताया है मैंने आप देख लेना। 1 मिनट। अब जो है वो है इकोलॉजी है, राइट। तो इकोलॉजी से पिछली बार जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो कुछ इस तरीके से कि पर्टिकुलर प्लांट जो है हाइड्रोफाइट है, ठीक है, कौन इन तीनों में के एग्जाम्पल मिक्स कर दिए, उनमें से कौन सा हाइड्रोफाइट है ऐसे पूछ लेंगे, या हाइड्रोफाइट में भी कौन सा फ्री फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट है, इस तरीके से। तो ये चीज़ें जो है वो आपको पता होना चाहिए। वेस्कुलर बंडल का क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट टाइम कि सबसे ज़्यादा डेवलप्ड जो वेस्कुलर बंडल जो है वो आपको किस में मिलेगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर बनते हैं। बट इस बार सिलेबस जो है ब्रॉड करके दे रखा है, तो आपको एटमॉस्फेयर है तो एटमॉस्फेयर की कौन कौन सी लेयर होती है, उनके क्या फीचर्स हैं, किस तरह की जो लेयर होती है वो कहाँ कहाँ मिलेगी आपको, इस तरीके से। वाटर है, प्लांट वाटर जो होता है वो वाटर किस किस टाइप का होगा, वाटर के डिफरेंट टाइप होते हैं। जैसे कि पिछली बार पूछा था कि जो सोइल होती है वो एब्जॉर्ब कर लेती है वाटर को, तो वो कौन सा वाटर होगा, तो हाइग्रोस्कोपिक वाटर हो जाता है। तो इस तरीके से जो है वो वाटर के टाइप्स हैं डिफरेंट, और उसमें कौन सा वाटर कैसा होता है वो आपको पता होना चाहिए। लाइट फीचर है तो लाइट में हेलियोफाइट प्लांट, स्कियोफाइट प्लांट, इस तरीके से कि पर्टिकुलर लाइट के साथ में किस तरह के प्लांट होते हैं, लाइट किस तरीके से इफेक्ट करती है। जो पॉन्ड होता है तो पॉन्ड के अंदर भी लाइट का होता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो वेजिटेशन आपको देखने को मिलती है। तो इस तरीके जो है फीचर्स जो है वो आपको पढ़ते हुए चलना है। तो ये टॉपिक इस तरह के हैं, जनरल आप रीडिंग लगाएंगे, रट्टा नहीं मारना, जनरल रीडिंग लगाएंगे तो आपको याद हो जाएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन नहीं है कि आपको हेलियोफाइट का एग्जाम्पल पूछे या स्कियोफाइट का एग्जाम्पल पूछे। जनरल पूछेंगे कि हाँ भाई ये प्लांट छाया में मिलता है स्कियोफाइट, गर्मी में धूप में मिलता है हेलियोफाइट, इस तरह के क्वेश्चन जो है पिछली बार डिजाइन किए गए थे। तो इसी तरीके से आपको ध्यान रख के चलना है। टेम्परेचर है तो टेम्परेचर किस तरीके से प्लांट को इफेक्ट करता है तो वो आपको देख कर चलना है। सोइल जो है, सोइल के अंदर डिफरेंट लेयर होती है, तो वो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि लेयर का ऑर्डर पूछा जा सकता है, या पर्टिकुलर लेयर जो है वो किस किस लिए है, तो उसका नाम ऐसा क्यों है, ए लेयर है तो वो क्या है, बी लेयर है तो वो क्या है, सी लेयर क्या होती है, सबसे नीचे कौन सी लेयर होती है, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आपको यहाँ से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और एडप्टेशन का मैंने आपको बताया कि पर्टिकुलर प्लांट में पूछा जा सकता है, इनके डिफरेंट टाइप्स होते हैं। हाइड्रोफाइट में भी फ्लोटिंग है, कौन सा है, सबमर्ज्ड है, कौन सा है।
तो यहाँ जो है आपको एग्जाम्पल याद करने पड़ेंगे हाइड्रोफाइट के कि फ्री फ्लोटिंग कौन सा है, सबमर्ज्ड कौन सा है, वो जो एग्जाम्पल है, कुछ एक एग्जाम्पल है वो आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। तो हाइड्रोफाइट 10-15 याद कर लेना, या इजीली याद हो जाएंगे, क्योंकि जब आप सब याद करोगे तो आपको याद हो जाएंगे, शुरू में तो याद नहीं होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको पढ़ना है। हेलोफाइट है तो हेलोफाइट के स्पेसिफिक फीचर्स होते हैं, रूट कैसी होती है, न्यूमेटोफोर वगैरह जो है वो जो हम पढ़ते आए हैं, तो वही चीज़ें हैं जो है वो यहाँ पूछी जाएगी। इकोसिस्टम ये जो है इसमें फूड चेन है, फूड वेब है, इकोलॉजिकल पिरामिड है, तो पिरामिड किस टाइप का होता है, क्या होता है, एनर्जी फ्लो कैसे होता है, बायोजियोकेमिकल साइकिल, जैसे कि पिछली बार तो पूछा कि सल्फर का मेन सोर्स क्या है, नाइट्रोजन का मेन सोर्स क्या है, तो यहाँ पर इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको भी पता होना चाहिए कि नाइट्रोजन का एनवायरनमेंट में मेन सोर्स क्या है, कार्बन का मेन सोर्स क्या है, फॉस्फोरस का मेन सोर्स क्या है। तो इस तरीके से जो क्वेश्चन जो है वो आपको पता होने चाहिए, राइट। यहाँ से भी जैसे कि बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट कौन से हैं, तो मिक्स करके आपको पूछ सकते हैं कि बायोटिक कंपोनेंट कौन सा है, एबायोटिक कंपोनेंट कौन सा है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है क्वेश्चन बनते, बड़े इजी क्वेश्चन बनते हैं। आप नीट के अंदर जो आपके पास कंटेंट होगा तो उसमें से क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, आपको जनरल आइडिया लग जाएगा, ठीक है। बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बड़े इजी टॉपिक हैं, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होती। इकोटाइप कार्ड जो है, कम्युनिटी करैक्टरिस्टिक है, फ्रीक्वेंसी, डेंसिटी, अबंडेंस, कवर, ये इस पे सब पे मैंने जो है वो क्वेश्चन जो है बना दिए। पिछली बार शायद ये नहीं थे, इस बार ऐड किए गए हैं, इस पर मुझे आइडिया नहीं है ज़्यादा, आप देख लेना। बट हाँ, ये टॉपिक जो है मैंने इस पर वीडियो बना रखा है। इसके अंदर फार्मूला जो होते हैं वो पूछे जाते हैं, तो आप फार्मूला जो है इनके वो फार्मूला याद कर लेना, ठीक है। तो उसमें से क्वेश्चन बन सकते हैं। इकोलॉजिकल सक्सेशन के अंदर पिछली बार जो जैसे कि बना कि बैरन रॉक होती है, जैसे कि नग्न चट्टान है, तो उस पर कौन सी वेजिटेशन होगी, तो उसका आंसर लाइकेन होता है। तो वहाँ पर एनुअल है, बाई एनियल है, पेरिनियल है, इस तरीके से, और लाइकेन एग्जाम्पल दे ऑप्शन दे रखे तो लाइकेन आंसर हो जाता है। तो सक्सेशन के अंदर आपको बस ये देखना है कि लैंड पे होगा तो क्या होगा, वाटर में होगा तो क्या होगा, क्लाइमेक्स वेजिटेशन क्या होती है इनमें, और डिफरेंट जो स्टेप्स हैं उन स्टेप्स के अंदर पर्टिकुलर स्टेप का क्या मीनिंग होता है, वो जो है वो आपको पढ़ना है ना। फाइटोजियोग्राफी जो है इस पे मैंने वीडियो बनाया है। फाइटोजियोग्राफी रीजन ऑफ इंडिया, मतलब इंडिया में कौन कौन से रीजन है, तो यहाँ डायरेक्ट क्वेश्चन था कि भाई कितने पार्ट में डिवाइड किया है, तो ये फिक्स तो नहीं है बट फिर भी 10 इसका आंसर बन जाता है। बट ये थोड़ा सा वो हो जाएगा, उलझन वाला क्वेश्चन है, शायद ही पूछा जाए आपको। बट फाइटोजियोग्राफिक रीजन जो है वो पर्टिकुलर पूछा जा सकता है कि भाई वेजिटेशन ये रीजन जो है वो पर्टिकुलर कहीं का, जैसे राजस्थान है तो कौन से फाइटोजियोग्राफिक रीजन में आएगा, इस तरीके से। वेजिटेशन टाइप ऑफ फॉरेस्ट, इसमें आपको कि भाई एवरग्रीन फॉरेस्ट है वो आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है, एवरग्रीन फॉरेस्ट में आपको कौन से ट्री देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से जो एग्जांपल हम याद करते हैं वो आपको याद करने हैं। ये ग्रासलैंड की एक पर्टिकुलर लिस्ट है जिसके अंदर आप देख सकते हैं। मैं भी देखूंगा कि वीडियो ये अपलोड कर दूंगा ग्रासलैंड पे। तो ग्रासलैंड पे एक पर्टिकुलर लिस्ट होती है जिसमें आपको ग्रासलैंड याद करने पड़ेंगे कि कौन कौन सी ग्रासलैंड है और कहाँ कहाँ है, ठीक है। प्लांट कंजर्वेशन पे इस पर मैंने बहुत अच्छा वीडियो बनाया, अगर वो वीडियो आप पूरा देख लेंगे तो उससे कवर हो जाएगा, उससे बाहर ज़्यादा आएगा नहीं कि in situ and ex situ conservation क्या होता है। बाकी red data book and IUCN classification है कि रेड डेटा बुक क्या बताती है, IUCN classification के इंडेंजर्ड क्या है, क्रिटिकल इंडेंजर्ड क्या होते हैं, थ्रेटेंड स्पीसीज क्या होती है, तो वो जो है वो पढ़ना होता है। तो अगर आपका इन्वायरमेंट है साथ में तो आप इन्वायरमेंट में ही पढ़ लेंगे, और वैसे भी इजी टॉपिक है तो इसमें आपको एक चार्ट टाइप से मिल जाएगा तो उसमें आप पढ़ सकते हैं। बाकी ये इंडेंजर्ड एंड थ्रेटेंड स्पीसीज का थोड़ा सा आइडिया आपको लेना पड़ेगा क्योंकि इसमें क्रेमिंग वाला पॉइंट है, ये आप लास्ट में याद करना है इसको, इंडेंजर्ड एंड जो टॉपिक है उससे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास में प्लांट फिजियोलॉजी। तो प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर से क्वेश्चन वही सिंपल ऑस्मोसिस, डिफ्यूजन पे C3 plant कौन से हैं, C4 plant कौन से हैं, कैम प्लांट कौन से हैं, पर्टिकुलर जो पाथवे है उसमें सबस्ट्रेट क्या है, सबसे पहले कौन सा बनता है, कि सबसे पहले किसको यूज किया जाता है कंपाउंड को और सबसे लास्ट में किसको किया जाता है, इस तरीके से है। तो पूरी की पूरी यूनिटी दे रखी है देखा जाए तो। Physical properties of water reading लगा लेना, क्वेश्चन आने की कम ही संभावना है। डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस क्वेश्चन यहाँ से आएगा, डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस, ट्रांसपीरेशन। तो डिफ्यूजन क्या होता है, सॉल्यूट का मूवमेंट है, ऑस्मोसिस सॉल्वेंट का मूवमेंट है। जैसे पिछली बार पूछा था कि सॉल्यूट का मूवमेंट को क्या कहते हैं, तो डिफ्यूजन हो जाता है, सॉल्वेंट का मूवमेंट जो है वो ऑस्मोसिस हो जाएगा। ट्रांसपीरेशन जो प्रोसेस है वो क्या है, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, वो पता होना चाहिए। स्टोमेटल जो मूवमेंट है उसके बारे में आपको डिफरेंट स्टोमेटल मूवमेंट टाइप्स हैं, यहाँ से थोड़ा सा साइंटिस्ट का नेम पूछा जा सकता है स्टोमेटल मूवमेंट के अंदर, फिर जो है तो उसके बारे में कि भाई किस साइंटिस्ट ने कौन सी अप्रोच दी थी, तो वो जो है आपको थोड़ा सा याद करने पड़ेंगे साइंटिस्ट के name. And micro and macro element है, ये थोड़ा सा बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, थोड़ा सा मुश्किल भी लगेगा आपको क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा क्रैमिंग करनी पड़ती है, बट इसमें मेजर मेजर जो आपको याद हो सकते हैं वो याद कर लेना है। जैसे कि मैक्रो तो आपको याद करना ही है, और माइक्रो के अंदर भी जो है कि कुछ स्पेसिफिक होंगे वो जो आपको इंपॉर्टेंट लगे वो आप कवर कर लेना, ठीक है। तो इसमें आपको फंक्शन देखने पड़ेंगे कि भाई पर्टिकुलर क्या फंक्शन होता है, ठीक है। जैसे मैग्नीशियम है तो उसका क्या फंक्शन है, आयरन है तो उसका क्या फंक्शन है प्लांट में, तो स्पेसिफिक आपको पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट लगे आपको वो ही कवर करके चलना, ज़्यादा याद करोगे तो ज़्यादा उलझ जाओगे, ठीक है। तो जो इम्पोर्टेंट लगे बहुत ही ज़्यादा वो आप कवर करके चलना है यहाँ ना। फोटोसिंथेसिस के अंदर फोटोसिंथेसिस पिगमेंट जो है वो कौन से हैं, कौन कौन से पिगमेंट हैं और किस कलर के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है, तो वो आपको पता होना चाहिए। Concept of two pigment system, plant के अंदर जैसे कि टू पिगमेंट सिस्टम होता है तो वो आपको पता होना चाहिए। फोटोफॉस्फोराइलेशन, ठीक है, ये आपको कवर करना है। तो इनमें तो जो कि आप पाथवे है तो वो आपको पढ़ने ही पड़ेंगे, इजी है पाथवे तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एंड C3 C4 plant कौन से होते हैं, किस तरीके से इनका पाथवे होता है वो आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। सिलेबस नो डाउट इस बार बहुत ज़्यादा लेंथी है, तो जनरल रीडिंग लगा के और जनरल जो है क्वेश्चन वहाँ से आप सॉल्व करके जो है प्रैक्टिस करनी चाहिए आपको, ठीक है। नेक्स्ट है रेस्पिरेशन है, anaerobic respiration, aerobic anaerobic respiration क्या होता है, क्रेब्स साइकिल क्या है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट क्या है, ऑक्सीडेटिव, ये जो पाथवे हैं वो सारे के सारे आपको पाथवे याद करने पड़ेंगे। जब आप पाथवे याद करेंगे तो आपको क्वेश्चन जो है वो आप इजीली इसमें से सॉल्व कर सकते हैं, कैसे भी क्वेश्चन बने। पर जनरली क्या होता है, कितने ATP बने, कितने NADPH2 बने, ये इस तरह के क्वेश्चन होते हैं, कितने ATP consume हुए। यहाँ से अगर और कुछ आए ना आए पर इन पाथवे से ये ज़रूर क्वेश्चन आएंगे कि ATP कितना बना, इसमें कितने ATP बने, कितने कंज्यूम हुए, NADPH2 कितने बने। तो इस तरीके से जो क्वेश्चन होते हैं वो ज़रूर आएंगे, कुछ आए ना आए तो, ठीक है। प्लांट ग्रोथ रेगुलेशन, अब जो है ये जो पोर्शन है इसमें सीड जर्मिनेशन की भी, सीड जर्मिनेशन के अंदर से क्वेश्चन जो है फैक्टर अफेक्टिंग the process, तो डॉर्मेंसी क्या है, डॉर्मेंसी की सिंपल डेफिनेशन एंड जर्मिनेशन किस तरीके से होता है। तो इसमें जैसे कि आपको फोटोपीरियडिज्म एंड वर्नलाइजेशन दिख रहा होगा, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है यहाँ पर, जो कि आपको पता होना चाहिए कि फोटोपीरियडिज्म की कॉन्सेप्ट क्या है, वर्नलाइजेशन क्या होता है, कितना टेम्परेचर है, क्या होता है, किसके लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन आने की ज़्यादा संभावनाएं हैं। एंड प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जो होंगे उसमें से सिंथेसिस में से शायद ही क्वेश्चन आ भी सकता है और नहीं भी, बट हाँ ये ज़रूर आएगा कि भाई पर्टिकुलर जो हार्मोन है उस पर्टिकुलर हार्मोन के क्या इफेक्ट होते हैं, तो वो जो इफेक्ट हैं वो आपको याद करने पड़ेंगे कि पर्टिकुलर ऑक्सीजन है तो उसका क्या क्या इफेक्ट होते हैं, किस तरीके से जो है वो आपको पता होनी चाहिए। ये फेज ऑफ ग्रोथ जो है वो आप थोड़ा सा पढ़ लेना। इसमें जैसे कि आप अगर बीएससी की बुक्स देखेंगे तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स दिए हुए हैं। तो पिछली बार जैसे कि ऑक्सीजनोमीटर के बारे में पूछा गया था तो यहीं से क्वेश्चन पिक हुआ था वो। तो इस तरीके से फेजेज ऑफ ग्रोथ के अंदर यहाँ पर कुछ इंस्ट्रूमेंट दिए गए हैं बुक के अंदर, बीएससी की बुक के अंदर। तो वो जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो आप देख लोगे तो आपको जनरल आइडिया हो जाएगा कि किस इंस्ट्रूमेंट का किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो इसमें से क्वेश्चन जो है कुछ कहाँ से पिक होते हैं वो मैंने आपको बता दिया कि फेज ऑफ ग्रोथ के अंदर से जो इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो यूज होते हैं, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। And seed germination factor affecting the process ये बता ही दिया मैंने। फोटोपीरियडिज्म है, वर्नलाइजेशन के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, डेफिनेशन क्या होती है, किस लिए काम किया जाता है। एंड ग्रोथ रेगुलेटर में से डिफरेंट जो हार्मोन्स हैं उनके क्या इफेक्ट होते हैं वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। जैसे पिछली बार पूछा था कि जो एजिंग होती है प्लांट के अंदर, एजिंग जो होती है उसको कौन रोकता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो होते हैं वो यहाँ बनते हैं। सेल बायोलॉजी, तो सेल बायोलॉजी का तो बढ़िया बेनिफिट है। जो Botany जूलॉजी जिन्होंने ले रखी है उनकी सेल बायोलॉजी मेरे ख्याल से यहाँ भी कवर हो जाएगी और जूलॉजी के अंदर भी कवर हो जाएगी, तो दोनों जगह ही आपको फ़ायदा है। तो यहाँ पढ़ने से, यहाँ आप जब सेल बायो एंड जेनेटिक्स पढ़ेंगे तो आपकी वहाँ भी ये cell bio and genetics cover हो जाएगी। तो एक हाथ दो काम है। तो ये यूनिट जो है वो आपको 20 नंबर का फ़ायदा करा देगी, सॉरी 20 से 22 क्वेश्चन, 20 से 22 क्वेश्चन, लगभग 25 क्वेश्चन तक अब आपको बेनिफिट दे देगी, क्योंकि इधर भी कवर हो जाएगी उधर भी कवर हो जाएगी, तो दोनों तरफ कवर होने से आपको इसका बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल क्या होती है, क्या डिफरेंस है, एक चार्ट बनता है पूरा, तो वो आप कर लेना। ये तो सबको आता होगा, तो इजी टॉपिक है, कब से पढ़ते आ रहे हैं नहीं यहाँ पर। Structure and function of important cell organelles, तो ये सारा का सारा बड़े ही आराम से इन्होंने एक ही जगह इतनी सी लाइन में लिख दिया कि भाई डिफरेंट जो स्ट्रक्चर्स हैं, सेल ऑर्गेनल्स कौन कौन से हैं, तो उनके बारे में तो ये यहाँ पर आपको बड़े ही आराम से कवर करना पड़ेगा। तो ये इसमें सारे ऑर्गेनल्स आ गए, तो ज़्यादा घबराना की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि जब हम एक यूनिट जो है वो 3 दिन या 4 दिन में कवर कर सकते हैं, तो जब दो जगह ये यूनिट है तो आप इसको 6 दिन दे सकते हैं, तो 6 दिन के अंदर आप यूनिट जो है वो आराम से कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों जगह कवर हो जाएगी, तो दोनों जगह आपको बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। फिर है क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर है, इसमें अल्ट्रा स्ट्रक्चर एंड फंक्शन है। तो अल्ट्रा स्ट्रक्चर में क्रोमोसोम में कि भाई क्रोमेटिड क्या होता है, ठीक है, न्यूक्लियोसोम क्या होता है, तो इस तरीके से जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स बनती है वो कितने एंगस्ट्रॉन्ग की होती है, तो वो क्वेश्चन जो है यहाँ से बनने की संभावनाएं रहती है। तो वो आपको पता होना चाहिए कि भाई जो न्यूक्लियोइड होगा वो जो जैसे कि क्रोमेटिड होता है वो कितने एंगस्ट्रॉन्ग का होता है, फिर उससे वो न्यूक्लियोसोम जो बनता है, I think जो हिस्टोन प्रोटीन के साथ जो क्रोमोसोम बाइंड होगा और वो स्ट्रक्चर बनाएगा तो वो क्या होगी, उसमें कितने जो है रिंग के अंदर कितने होते हैं, कितने जो अरेंज होंगे, ठीक है। टर्म मुझे पर्टिकुलर याद नहीं आ रही, तो उसमें शायद जैसे कि 6 या 8 होते हैं, तो वो देखना पड़ेगा अभी, बट वो जो है उसमें से वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो आप कवर करना ना, तो वो वहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपको। क्रोमोसोमल अबरेशन के अंदर वही कि भी कौन कौन से नंबर्स हैं, कितने कम हुए, कितने ज़्यादा हैं, तो वो चीज़ें जो है वो आपको यहाँ पर देखनी होगी। तो यहाँ से सिंपल ही क्वेश्चन कि एक कम हो गया एक ज़्यादा हो गया, तो इस तरीके से उसको क्या कहा जाएगा, तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ से बनेंगे, अगर जैसे कि पैटर्न पेपर का लेवल रहता है तो उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो पॉलीप्लॉइडी तो ये सी में ही आ गया। एंड सेल साइकिल में माइटोसिस मियोसिस, और तो माइटोसिस मियोसिस के अंदर कौन सी स्टेप में क्या होता है, क्रोमोसोम किस में सेपरेट होते हैं, अरेंज कब होंगे, क्या होगा, किस टाइम क्रोमोसोम का नंबर कितना होगा, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं वो यहाँ से बनते हैं, तो इस तरीके से आपको कवर करना है। फिर है जेनेटिक्स। अब जेनेटिक्स में आपको अब एक एक टॉपिक तो हम यहाँ नहीं देख सकते, बट हाँ जैसे कि मेंडल के लो हैं तो लो जैसे कि आपको लोज हैं वो पता होने चाहिए कौन कौन से लोज हैं, क्या कहते हैं, ठीक है। लिंकेज है, लिंकेज क्या होता है, स्ट्रक्चर ऑफ जीन जो है, स्ट्रक्चर ऑफ जीन क्या होगा, जीन की पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, प्रमोटर जो होता है वो क्या काम करता है, ऑपरेटर होता है वो क्या काम करता है, इस तरीके से जो है वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ जीन के अंदर टर्मिनोलॉजी आएगी, जैसे कि सिस्टोन क्या होते हैं, प्रमोटर क्या है, ऑपरेटर क्या होते हैं, ठीक है, स्ट्रक्चरल जीन क्या होता है, फंक्शनल जीन क्या होता है, इस तरह से टर्मिनोलॉजी जो है वो आपको पढ़नी होगी। ट्रांसफ़र ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन, यही वही रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, तो ये आपका मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का पार्ट है, तो वहाँ भी कवर हो जाएगा। अब देखो ये चीज़ें ऐसी क्यों हैं कि आपको सिलेबस मैं बता दूं कि जैसे कि मैं पढ़ाता हूं तो ये क्या चीज़ें हैं कि ये प्रीवियस के अंदर है, फर्स्ट ईयर के अंदर है राजस्थान में, तो यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन ये सेल बायो फर्स्ट ईयर में और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी सेकेंड ईयर में। तो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के अंदर आप देखेंगे दूसरी यूनिट आएगी बाद में, नेक्स्ट जो यूनिट आने वाली है तो उसमें भी रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन है, तो वो आपके वहाँ कवर हो जाते हैं। बट ये यहाँ शॉर्ट के अंदर यहाँ भी दे रखा है, तो ये स्टेप्स जो है वो आपको इलेबोरेट करके पढ़नी पड़ेगी। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में आप ये पढ़ना, यहाँ पर आप रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन पढ़ते हैं, इनमें भी क्या है आपको स्टेप्स तो ध्यान रखनी नहीं है, बट आपको ये याद रखना है कि एंजाइम्स, पर्टिकुलर एंजाइम जो होते हैं वो क्या काम करते हैं, पर्टिकुलर जो एंजाइम्स हैं वो कैसे काम करते हैं, क्या काम करते हैं, क्या क्या यूज होता है, तो वो जो है चीज़ें क्वेश्चन जो है यहाँ से बनते हैं, तो वो आपको पता होने चाहिए। म्यूटेशन के अंदर कि भाई पर्टिकुलर कौन सा म्यूटेशन है, स्पॉन्टेनियस है, इंड्यूस्ड है, इनके डिफरेंट टाइप्स हैं, वो आपको जो है यहाँ पर पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से प्लांट ब्रीडिंग है, प्लांट ब्रीडिंग में ये टर्मिनोलॉजी है और इनके मीनिंग जो है वो आपको बस टर्मिनोलॉजी और इनके मीनिंग जो है वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर इमस्कुलेशन है, हाइब्रिडाइजेशन है, टेस्ट क्रॉस है, बैक क्रॉस है, हाइब्रिड विगर क्या होते हैं। तो यहाँ पर बस आपको इनके जो है डेफिनेशन जो है वो आपको अच्छे से कवर होनी चाहिए। बाकी जो है इनमें क्या बनता है कोई, बाकी तो इनके जो बेनिफिट्स होते हैं, ड्रॉबैक्स हैं वो होते हैं, तो उतना आपको करने की ज़रूरत है नहीं। बट हाँ जेनेटिक्स में हम, क्योंकि यहाँ जेनेटिक्स में आपने देखा कि जैसे कि मेंडल के और जैसे कि हम पूरा पढ़ते हैं जेनेटिक्स, वैसा इसमें है नहीं। तो जो रेशियो वगैरह के क्वेश्चन है और क्वेश्चन है वो यहाँ पर तो आएंगे नहीं। बट हाँ वो जूलॉजी वाला जो पोर्शन है उसके अंदर जैसे कि डाई हाइब्रिड क्रॉस है, मोनो हाइब्रिड है, टेस्ट क्रॉस है, बैक क्रॉस है, ठीक है, तो एपिस्टेसिस है, वो जितने भी टॉपिक है वो उस वहाँ कवर हो जाएंगे, तो वहाँ क्वेश्चन आएंगे। यहाँ तो प्लांट बिगर के वगैरह जैसे कि प्लांट ब्रीडिंग का हो गया, इसमें रेप्लिकेशन वाला पोर्शन हो गया, तो इसमें जो है यहाँ से जो क्वेश्चन बनेंगे वो आपके क्रोमोसोमल अबरेशन के अंदर से बन जाएगा, इसमें से बनेगा सेल साइकिल में, या अल्ट्रा स्ट्रक्चर से बन जाएगा, ठीक है। ऑर्गेनल्स के अंदर से तो जनरल है ही, ठीक है, उसे हम कवर नहीं देखते, ठीक है। इसके अलावा म्यूटेशन जो है यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा एंड ये वाला पोर्शन, ठीक है। तो ये इस यूनिट के अंदर ये पोर्शन जो है वो आप अच्छे से कवर कर लेना, ठीक है। बाकी जो है बाकी जगह भी कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट है हमारे पास में न्यूक्लिक एसिड। तो न्यूक्लिक एसिड में डीएनए, आरएनए, इनके बारे में डीएनए की स्ट्रक्चर वगैरह आपको पढ़नी पड़ेगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था रेप्लिकेशन यहाँ आ गया ना, तो रेप्लिकेशन यहाँ आ गया है एंड प्रोटीन सिंथेसिस आ गया, ट्रांसलेशन आ गया, ट्रांसक्रिप्शन आ गया, ये जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। तो ये यहाँ पढ़ना पड़ा है आपको, रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन जो है वो आप यहाँ पढ़ना, क्योंकि पहले आप डीएनए पढ़ना, फिर आरएनए पढ़ना, आरएनए के डिफरेंट टाइप्स पढ़ोगे, फिर उसके बाद में जो है वो आप रेप्लिकेशन पढ़ना। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए है वो मैं करवा चुका हूँ, तो वो शायद इसका एमसीक्यू करवाया है मैंने, क्वेश्चन नहीं करवाए, वैसे टॉपिक नहीं पढ़ाया, बट हाँ एमसीक्यू करवा रखे हैं तो वो आप देख लेना। प्लाज्मिड के भी एमसीक्यू करवा रखे हैं। बाकी जो है डीएनए आरएनए की स्ट्रक्चर पढ़ना, फिर उसके बाद में जो है आप रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन स्टडी करना, और इनके जो एंजाइम्स कौन कौन से यूज होते हैं उनके जो है फंक्शन क्या है वो आप जो है कवर करके चलना, ठीक है। तो वहाँ से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। अब जो है ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर method of gene transfer in plants, ठीक है, ये पूरा मैंने आपको करवा दिया है। तो ये जो आप मेरे वीडियो में देख लेना, तो इसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेथड के कौन कौन से होते हैं और कैसे कैसे क्वेश्चन जो है वहाँ से बनते हैं, उन पे मैंने एम्फेसाइज किया है, ठीक है। बाकी जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है तो इसमें जीन आइसोलेशन के क्या क्या मेथड हैं, ठीक है, जीन किस तरीके से आइसोलेट, मतलब उसमें जीन आइसोलेशन का मतलब हो गया कि क्लोनिंग से हो गया, PCR से हो गया कि PCR है, क्लोनिंग है, ये जो मेथड है वही जीन आइसोलेशन में हम स्टडी करते हैं। तो वो जो है वो आपको यहाँ पर स्टडी करने पड़ेंगे। इसके अलावा जो व्हीकल्स हैं, प्लाज्मिड है, कॉस्मिड है, फेजेज हैं, इनके बारे में अलग से पढ़ना पड़ेगा, इनके बारे में वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पर भी क्वेश्चन यही बनते कि प्लाज्मिड क्या होता है, कॉस्मिड डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा आपको कि कॉस्मिड क्या है, फेज तो नहीं पूछा जाएगा बट कॉस्मिड क्या है डायरेक्ट ये पूछ लिया जाएगा। प्लाज्मिड क्या है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल DNA है, ठीक है, बैक्टीरिया में प्रेजेंट है, इस तरीके से। तो ये चीज़ें जो है वो आपको पता होनी चाहिए। प्लाज्मिड के डिफरेंट टाइप्स हैं, वो आप पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना, बाकी ज़्यादा डीप नहीं जाना है, बस जनरल कि PBR क्या होता है। तो इस तरीके से जो प्लाज्मिड के डिफरेंट टाइप्स हैं वो आप देख लेना। जैसे कि TI plasmid होता है, RI plasmid होता है, वो क्या होते हैं, किस में मिलते हैं, तो वो यहाँ पर थोड़ा सा स्पेसिफिक क्वेश्चन हो जाता है। प्लाज्मिड में भी F plasmid क्या है, C plasmid क्या है, R plasmid क्या होता है, इसका क्या मीनिंग है, इस तरीके से जो है क्वेश्चन बनते हैं। फिर है cDNA library, तो RNA से DNA, फिर DNA से जो है वो DNA बनाया जाता है, तो पूरी प्रोसेस है cDNA library. तो cDNA library जैसे कि आपको पता ही है कि mRNA जो होता है उससे बनाई जाती है। तो आपको क्या करना पड़ता है, cDNA library बनाने से आप जो जीन एक्सप्रेशन है उससे जो है उसकी एक लाइब्रेरी बना सकते हैं, क्योंकि पर्टिकुलर DNA से mRNA बनता है, तो DNA से बार बार mRNA बनाओ तो ये तो सही नहीं है, क्योंकि उसमें कई सारी प्रोसेसिंग होती है, इंट्रॉन है, एक्सॉन है, तो उनकी जो एडजस्टमेंट होती है, तो उसकी वजह से ये प्रोसीजर हम स्किप कर देते हैं। तो आपके पास mRNA होगा तो उसे डायरेक्ट आप बना लेंगे, तो उसमें जो है इंट्रॉन की जो प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है, तो इसलिए cDNA library use की जाती है। तो इस तरीके से cDNA library जो होता है उसका बेनिफिट क्या है और कौन सा एंजाइम काम आता है वो आपको पता होना चाहिए। जीनोमिक लाइब्रेरी, ट्रांसपोजेबल एलिमेंट के अंदर एक वीडियो बना, इनमें भी वीडियो बना दूंगा मैं। तो ट्रांसपोजेबल एलिमेंट कौन कौन से ट्रांसपोजेबल एलिमेंट होते हैं, पर्टिकुलर कौन सी रिपीटेड सीक्वेंस इनमें होती है, वो जो है वो पढ़ना पड़ता है यहाँ ट्रांसपोजेबल एलिमेंट में। DNA fingerprinting आप पढ़ते ही आए हैं कि किसने इसको फाइंड किया था, किसने इसे आविष्कार किया हुआ है, वो आपको पता होना चाहिए। DNA fingerprinting में क्या होता है, कहाँ काम आती है, इसके यूज क्या है, वो पूछा जा सकता है। जेनेटिक मैपिंग के अंदर जो मैपिंग की जाती है उसके बारे में देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ओवरऑल जो ये यूनिट है उसमें आपको DNA की स्ट्रक्चर, रेप्लिकेशन वगैरह प्रोसेस में एंजाइम कौन से काम आते हैं, बाकी जो है ये यूनिट थोड़ी सी आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड पड़ेगी क्योंकि इसमें कंटेंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और इसमें से क्वेश्चन देखते हैं किस तरीके से आएंगे, बट आपको मान के ये चलना है कि इसमें से 5 क्वेश्चन तो सरफेसली आ जाएंगे और 5 क्वेश्चन जो है वो डीप आएंगे, 6 या 7 जैसे आएंगे। बट बेनिफिट ये है कि भाई इस तरीके से क्वेश्चन रहेंगे, इसमें से 5 या 6 सरफेस से आ जाएंगे और बाकी जो है 6 या बाकी के क्वेश्चन इसमें थोड़ा डीप आएंगे, तो वो आप जब डिटेल स्टडी करोगे तो वो आपको पढ़ने पड़ेंगे, है ना, इस तरीके से है। लास्ट यूनिट है इसमें concept of asepsis and method of sterilization. तो स्टरलाइजेशन के जो मेथड हैं वो मैंने आपको करवाए हुए हैं, तो उसमें आप इजीली देख सकते हैं। बड़ा ही ईजी वीडियो है जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि स्टरलाइजेशन के कौन कौन से मेथड होते हैं, पर्टिकुलर किस स्टरलाइजेशन में किस स्टेप को यूज़ करना पड़ता है। जैसे कि आप जैसे कि कोरोना चल रहा है तो ऐसे तो नहीं है कि आप सोडियम हाइपोक्लोराइड इंसानों पे छिड़क दोगे, राइट। तो इश्यू भी हो गया था, आपने देखा होगा। बेटर देखा जाए तो वो तो दिक्कत तो उसमें कुछ नहीं है, वो स्टरलाइजेशन का ही काम करेगा, बट वो इंसानों पे थोड़ी छिड़का जाता है, वो सरफेस पे छिड़का जाता है। जैसे कि जो डेड सरफेस होते हैं, जैसे कि टेबल है, दरवाज़ों पर है, फर्श पर है, सड़कों पर है, इस तरीके से, ठीक है। हो सकता है कि आप दुकान में जाओ तो <laughs> आप पर जो है सोडियम हाइपोक्लोराइड छिड़क दे, ऐसा हो सकता है, क्योंकि आजकल जो नाई वगैरह हैं वो कई बार छिड़क देते हैं, तो आप बच के रहना उनसे। तो सरफेस जैसे कि हमें हैंड स्टरलाइज करने तो आपको अल्कोहल इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो कि हम हैंड वॉश वगैरह करते हैं, और ये जो डिटॉल वगैरह के जो आते हैं स्टरलाइजर सैनिटाइज़र जो हैं उनके अंदर अल्कोहल होता है, तो वो यूज़ करते हैं। तो मेरा पॉइंट आप समझ रहे होंगे कि जो स्टरलाइजेशन जो प्रोसेस है उसमें डिफरेंट रिक्वायरमेंट के अंदर डिफरेंट स्टरलाइजेशन की स्टेप्स होती है, तो वो जो है वो मैंने एक्सप्लेन कर रखी है, तो वो आप देख लेना कि पर्टिकुलर कहाँ कौन सा होगा। तो ये पूरी यूनिट उसी पर ही है, उससे पूरा का पूरा कवर हो जाएगा। जैसे ऑटोक्लेव है तो ऑटोक्लेव में किसको स्टरलाइज किया जा सकता है, ओवन में किसको किया जा सकता है, यूवी रेडिएशन में किसको किया जाता है, सरफेस डिसइनफेक्टेंट कौन से हैं, तो इस तरीके से ऑप्शन देके कि इनमें से सरफेस डिसइनफेक्टेंट कौन सा है तो वो आपको पता होना चाहिए। हिपा फिल्टर जो है वो लेमिनार एयर फ्लो में होता है, तो इसकी साइज़ क्या होती है तो वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हिपा फिल्टर की जो पोर की साइज़ क्या होगी वो आपको पता होना चाहिए। सबसे बड़ी बात, जो भी एब्रीविएशन दे रखी हो ना उनकी फुल फॉर्म तो ज़रूर तैयार कर लेना, क्योंकि एग्जामिनर को लगेगा ये फुल फॉर्म में पूछ लेते हैं, तो आदि तो इस तरीके से। तो दो ही फुल फॉर्म तो मैंने ही बता दिया आपको कि हिपा की और जो BSI जो है उसकी फुल फॉर्म दो तो आप कवर करके जाना, दोनों क्वेश्चन तो आ ही जाएंगे आपके। और PCR जो है, PCR की भी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, बड़े अच्छी लगती है एग्जामिनर्स को, राइट। तो नेक्स्ट है टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर में देखिए इस पर मैंने वीडियो बना रखे हैं, ये एक्चुअली मैंने पूरी यूनिट जो है वो कवर कर रखी है, ठीक है। तो वहाँ आप इजीली इसे पढ़ सकते हैं, तो आपको वो यूनिट जो है वो कवर हो जाएगी। और बाकी जो आप अपनी तरफ से भी पढ़ना चाहें तो ज़रूर पढ़िए, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे आपके, 2 या 3 क्वेश्चन इसमें से उठा लेगा एग्जामिनर। फिर जो है मैक्रो माइक्रो एलिमेंट जो है, MS media जो है शॉर्ट फॉर्म दे के आपको पूछ सकता है कि MS media की फुल फॉर्म क्या है, ये पूछ सकता है, ठीक है। और बाकी जो डिफरेंट मीडिया है इनकी पीएच क्या होती है, कितनी पीएच रखी जाती है, वो आपको थोड़ा सा आइडिया लेना होगा, ठीक है। तो ये एक्चुअली क्या है, इसकी जो मैंने वीडियो बनाया था तो उसमें मैं लिस्ट लगाना भूल गया था डिफरेंट मीडिया की, तो आप ये सर्च कर लेना कि भाई डिफरेंट मीडिया के नाम लिख के उसकी डिफरेंट लिस्ट होती है और उसमें पीएच क्या होती है और स्पेसिफिक कब डेवलप किया गया था, कौन से ईयर में डेवलप किया गया था, तो वो आप यहाँ पर थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। बाकी क्वेश्चन यहाँ से नहीं आएगा आपकी। नेक्स्ट है concept of cell totipotency, cell totipotency in plants. इसमें कैलस कल्चर है, ये मैंने करवाया है, सस्पेंशन नहीं करवाया, बट सस्पेंशन लिक्विड कल्चर हो जाएगा, तो cell suspension and single cell culture दोनों है, ऑर्गन कल्चर वगैरह। तो यहाँ से जो कल्चर के अंदर जो क्वेश्चन बनते हैं कि पर्टिकुलर पूछा था कि कैलस कल्चर क्या होता है, कैसे किया जाता है, तो इनमें स्टेप्स पूछे जा सकते हैं, ऑर्डर पूछा जा सकता है स्टेप्स का, ठीक है। तो इस तरीके से, या पर्टिकुलर एंजाइम, ठीक है। तो आपको ज़्यादा एग्जामिनर ज़्यादा जगह उलझाएगा नहीं, तो सिंगल सेल कल्चर इतना डीप, क्योंकि और क्वेश्चन बनाएंगे तो डीप हो जाएगा। तो कैलस कल्चर में एंजाइम है, जैसे कि ऑक्सिन है, साइटोकाइनिन है, ये एंजाइम क्या काम आते हैं, किस रेशियो में काम आते हैं, ऑक्सिन ज़्यादा होता है तो क्या प्रमोट करता है, साइटोकाइनिन ज़्यादा होता है तो क्या प्रमोट करता है, इस तरीके से। एक्सप्लांट क्या होता है, एक्सप्लांट प्रिपरेशन के लिए सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा होता है, जैसे कि मेरिस्टेम है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो होते हैं वो यहीं से ज़्यादा जो है पूछने की संभावनाएं हैं, ठीक है। नेक्स्ट है माइक्रो प्रोपेगेशन का क्वेश्चन बनेगा आपके, तो माइक्रो प्रोपेगेशन क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। And somatic embryogenesis, somatic embryogenesis क्या है, कैसे की जाती है, ठीक है। तो ये जो है स्टेप्स जो है वो आपको पता होने चाहिए। एंड लास्ट में है ट्रांसजेनिक प्लांट्स। ट्रांसजेनिक प्लांट्स में से डायरेक्ट जो क्वेश्चन आपको दिख ही रहा है, जैसे कि बताने की जरूरत है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे बीटी कॉटन है, बीटी ब्रिंजल है and round up ready soybean है, तो इन तीनों को आपको तैयार करना है कि बीटी कॉटन में कौन सा जीन यूज किया गया है, किससे किया गया है, बीटी ब्रिंजल एक ही हो गया दोनों, बीटी कॉटन बीटी ब्रिंजल में डेवलप कब किए गए थे, ठीक है। तो इस तरीके से। And round up ready soybean जो है वो किस कंपनी ने डेवलप किया है, ठीक है, एंड कौन सा जीन यूज किया गया है, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो ट्रांसजेनिक प्लांट क्रॉप के अंदर से पूछे जाते हैं कि पर्टिकुलर जो जीएम क्रॉप है वो किसने डेवलप किया है, किस कंपनी ने डेवलप किया है, कौन सा जीन इस्तेमाल किया है, क्या जीन जो है वो किस ऑर्गेनिज्म से आइसोलेट किया है। इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं वो यहाँ से पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये था एक ओवरव्यू कि भाई टॉपिक के टॉपिक टू टॉपिक। तो इसके साथ में मैं सबसे लास्ट में आपको ये पॉइंट कहना चाहूँगा कि जैसा कंटेंट आपके पास है, अगर आपके पास बीएससी की बुक्स हैं तो बीएससी की बुक्स पढ़िए और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आप नीट वगैरह के जो आती हैं गाइड वगैरह आती है, जैसे कि अच्छी गाइड है मार्केट में, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। एंड कंटेंट आप नीट से भी कवर, नीट का जो कंटेंट है उससे भी कवर कर सकते हैं। तो इस तरीके से जितना आपको टाइम कम से कम टाइम में आप कवर कर सकें वो कर सकते हैं। तो टॉपिक पे थोड़ा सा कवरेज था, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो इसी के साथ में आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें, और साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को जो है शेयर करें एंड साथ ही साथ सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ में thank you, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ में। Bye bye.